नमस्कार and welcome to Study Glows my dear friends. मैं हूं Prashant Mavani. I hope you all are doing good. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एयर पोल्यूशन इन दिल्ली के बारे में। I am sure आप में से बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि इस विषय के बारे में हमें भी बहुत सारी चीजें पता है, क्यों नहीं? This is not a new topic, ये एक बहुत ही पुराना टॉपिक है। लगभग एक दशक से ज्यादा वक्त हो चुका है कि न्यूज में हर बार, राइट, हर बार विंटर के समय में दिल्ली में एयर पोल्यूशन काफी ज्यादा बढ़ जाता है और वो न्यूज में भी काफी रहता है। आज की जो हमारी डिस्कशन है ना दोस्तों, इस डिस्कशन में हम ये देखेंगे कि ये जो लेटेस्ट सिचुएशन हुई है यहाँ की, जो दिल्ली और इसके आसपास के एरिया की जो एयर है ये इतनी पॉइजनस हो चुकी है, तो इसके साथ जुड़े हुए कुछ फैक्ट्स को देखेंगे। फिर हम ये देखेंगे कि हमेशा दिल्ली ही न्यूज में क्यों रहता है, क्यों दिल्ली की ही ऐसी सिचुएशन हो जाती है। इसके साथ जियोग्राफी के साथ जुड़ी हुई एक बात है, जो हवाएं हैं उनकी जो दिशा है उसका क्या रोल है, विंटर जो डिस्टर्बेंस रहता है इसको हम समझ, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस इसका जो रोल रहता है इसको हम समझने वाले हैं। दिल्ली के जो पॉल्यूशन में अलग अलग सोर्सेज का जो कंट्रीब्यूशन है उसको भी समझेंगे। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, खास करके प्रीलिम्स में आपको एक ऐसा प्रश्न इजीली पूछा जा सकता है कि आपको असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में इसको करना है कि सबसे ज्यादा let's say pollution जो है वो कौन से सोर्स से आ रहा है, उसके बाद कौन सा सोर्स है, तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। तो यहाँ पर थोड़ी चीजें आपको ऐसे भी मिल जाएगी। और सरकार के द्वारा लिए गए एड हॉक स्टेप्स को हमें देखने वाले हैं और डॉक्टर्स जो हैं उनका क्या कहना है, इतनी पॉल्यूटेड एयर जब हम सांस लेते हैं, राइट, तो इसकी इंपैक्ट हमारे हेल्थ पर क्या होती है, we are going to talk about that as well in detail. तो समझ में आ गया ना कि भले ही ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में हमें बहुत सारी चीजें पता है, लेकिन आज की जो हमारी डिस्कशन है उससे I am sure आपको कुछ ऐसी चीजें भी समझने को मिलेगी या फिर रिवाइज करने को मिलेगी which are very very important. Dear friends, you are watching Study Glows. आप मेरे दूसरे लेक्चर्स जैसे कि एडिटोरियल्स एंड आर्टिकल्स एनालिसिस वाली सीरीज जो है वो क्यूरियसली एजुकेशन पर देख सकते हैं। We have launched a very very interesting course, ये आपके सेल्फ डेवलपमेंट के लिए है दोस्तों, राइट, और इसको डिजाइन किया है डॉक्टर मयूरिका दास ने। उनके पास साइकोलॉजी की फील्ड में पंद्रह सालों से ज्यादा का एक्सपीरियंस है। इस कोर्स के साथ जुड़ी हुई सारी डिटेल्स आपको हमारे मोबाइल ऐप पर मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो let's start with poisonous air, right. Latest खबर ये आई है नाइन्थ नवंबर की सिचुएशन ये है कि दिल्ली में जो एयर क्वालिटी का लेवल है वो सीवियर कैटेगरी में पहुंच गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है उसको 24 बाई 7 मेजर किया जाता है, जिसको हम AQI कहते हैं। एक एवरेज निकाली जाती है, चार बजे डेली जो है इसको मेजर किया जाता है। और लेटेस्ट आंकड़ा जो आया है वो यह है कि दिल्ली का जो AQI, average AQI जो है ये 437 था। यस, 437। कुछ दिनों पहले यह आंकड़ा 426 था, यह इंक्रीज होकर 437 हो गया। इसका मतलब यह है कि दिल्ली की जो एयर है ये बहुत ही ज्यादा डेंजरस है, बहुत ही ज्यादा पॉल्यूटेड है। 437 जो है वो कितना सीवियर है इसको समझने के लिए you have to understand graded response action plan. अब दिल्ली में जिस प्रकार का पॉल्यूशन है तो इसको कंट्रोल करने के लिए, इस पर रिस्ट्रिक्शंस लगाने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने एयर पोल्यूशन कंट्रोल प्लान जो है Delhi NCR के लिए, उसके लिए ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान बनाया, जिसको ग्रैप कहते हैं। तो ग्रैप जो है इसमें एयर क्वालिटी जो है उसकी अलग अलग कैटेगरी को अलग अलग नाम दिए गए हैं। फॉर एग्जांपल अगर स्टेज वन में है जहां पर AQI 201 से लेकर 300 के बीच में होता है तो इसको पुअर कैटेगरी की एयर कहा जाता है। स्टेज टू जो है इसमें वेरी पुअर, जिसमें 301 से लेकर 400 401 से 450 के बीच में अगर है तो it is considered as severe, right. ये स्टेज थ्री है और सीवियर प्लस जो है तो ये स्टेज फोर है and it is about 450। तो dear friends, as you can see here, मैं फिर से एक बार आपको दिखा दूं, इट वाज 437। तो यू कैन क्लियरली अंडरस्टैंड कि we were in stage three, 401 से लेकर 450 के बीच में ये ग्रैप का जो आंकड़ा है, मीन्स ये जो AQI है वो यहाँ पर पहुंच गया था। तो it is considered a very severe situation. Central Pollution Control Board, The AQI map crafted by CPCB displayed cluster of red dots signifying hazardous air quality scattered across the Indo-Gangetic Plains. ये पूरा इंडो गैंजेटिक प्लेन वाला एरिया जो है, तो यहाँ पर आपको रेड डॉट्स नजर आ रहे हैं। ये सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के जो इसने जो डिस्प्ले किया क्लस्टर का, मीन्स कि कहाँ कहाँ पर हजार्डियस एयर है, तो यू विल फाइंड के हर मीन्स पूरे हर एक जगह पर आपको ये चीज नजर आ रही है। और गाजियाबाद में देखिए 391, गुड़गांव में 404, नोएडा 394, 439 was in Greater Noida and 410 in Faridabad. तो एज यू कैन सी कि आजू बाजू के इलाके जो हैं वहां पर भी सिचुएशन काफी ज्यादा सीवियर है। अब प्रश्न ये उठता है कि हमेशा दिल्ली ही क्यों? द रीजन इज डिफरेंट। देखिए, जो दिल्ली पोल्यूशन कंट्रोल कमेटी है उसका कहना यह है कि यहां पर मेट्रियोलॉजिकल कंडीशन ही कुछ ऐसी हो जाती है, खास करके विंटर के समय में। तो विंटर के समय में क्या होता है, एक तो आपका वेदर ऐसा है, दूसरी चीज ऐसी है कि जो व्हीकल्स है उसमें से भी बहुत सारा धुआं निकलता है। एक तरफ ये पराली जलाई जाती है, पैडी स्ट्रॉ बर्निंग जिसको हम कहते हैं, फिर पटाखे और इसके अलावा कुछ लोकल पोल्यूशन के सोर्सेस, ये सारी चीजें जब मिलती हैं और विंटर के समय में ये सारी चीजें जो है वो एक साथ इकट्ठा होती है और इसकी वजह से दिल्ली की सिचुएशन जो है वो बहुत ज्यादा खराब हो जाती है। एज पर डीपीसीसी फर्स्ट नवंबर से लेकर फिफ्टींथ नवंबर जो है ये कैपिटल में पॉल्यूशन जो है वो अपने पीक तक पहुंच जाएगा। और ऐसे ही समय में पंजाब और हरियाणा में Stubble Burning के इंसिडेंट्स जो है वो भी काफी ज्यादा होते हैं। तो आजू बाजू के राज्यों में जो चीजें होती है उसकी भी इंपैक्ट जो है वो दिल्ली पर और दिल्ली के आसपास के एरिया में होती है। तीन बड़े रीजंस को देखें तो number one is gradual decrease in temperatures. अब विंटर के समय में टेम्परेचर जो है वो कम हो जाएगा। जब हवाएं जो हैं इट्स जस्ट लाइक कोई सॉलिड मटेरियल है या फिर लेट्स से पानी की बात करें तो वैसे ही हवाओं की भी ऐसी ही सिचुएशन है कि अगर हवा ठंडी होती है तो उसकी डेंसिटी बढ़ जाती है, उसका वजन बढ़ जाता है तो वो नीचे गिर जाती है, राइट। और जो पतली हवाएं होती है जिसका वेट कम होता है तो वो ऊपर की तरफ रहती है। तो यहां पर टेम्परेचर कम होगा तो क्या होगा कि हवाएं जो हैं उसका टेम्परेचर कम होगा तो इसकी डेंसिटी जो है वो भी बढ़ जाएगी और इसका ड्रॉप वेट जो है वो ड्रॉप होगा और इसी के साथ इसमें अब पॉल्यूशंस और ये सारे पार्टिकल्स हैं, राइट, एडेड लोड की वजह से हवाएं जो है ये और ज्यादा थिक होकर नीचे के लेवल पर रहेगी, तो इससे पॉल्यूशन जो है आपको और ज्यादा फील होगा। नंबर टू, ये थोड़ी साइंटिफिक बातें हो गई। नंबर टू देखेंगे तो विंड जो है उसकी स्पीड भी खास प्रकार की होती है, स्लो हो जाती है विंड की स्पीड। तो आई एम श्योर हम सबने जब बचपन में और अलग अलग लेवल पर हमने यू नो वो धुएं किए हैं, we have played with the fire, तो हम जानते हैं कि अगर हवाएं जो है वो तेज चल रही हैं तो धुआं जो है वो फटाफट डिस्पर्स हो जाएगा। लेकिन अगर हवाएं बिल्कुल नहीं चल रही या फिर बहुत ही स्लो स्पीड है तो धुआं जो है वो नजदीक के एक छोटे से क्षेत्र में काफी ज्यादा फैल जाएगा। तो यहां पर भी ऐसा ही रोल जो है वो हवाओं का रहता है। और जैसे मैंने बताया पंजाब और हरियाणा और आजू बाजू के राज्यों में Stubble Burning की जाती है।
Energy Policy Institution at the University of Chicago, इसने ये कहा है कि दुनिया के सारे कैपिटल्स को देखेंगे तो सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड कैपिटल अगर किसी देश का है, दुनिया की सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड राजधानी अगर किसी देश की है तो दैट इज हमारे देश भारत की। और ये जो Energy Policy Institute at the University of Chicago, इसको एपिक भी कहते हैं, EPIC। तो एपिक के मुताबिक ऐसा है कि दिल्ली में रहने वाले लोग जो हैं तो एयर पोल्यूशन की वजह से उनके जीवन के 12 साल, राइट, 12 साल जीवन के कम हो जाते हैं बिकॉज ऑफ पोल्यूशन। अब विंड्स की बात करें, right, we are going to check out an infographic as well. Western disturbances, दोस्तों मैं इसकी और ज्यादा डिटेल्स में नहीं जा रहा हूं, ये अपने आप में एक जियोग्राफी का कॉन्सेप्ट है, राइट। मेडिटेरेनियन सी जो है तो यहाँ से हवाएं ऊपर उठती हैं और बहुत ही एक स्पीड में बहती है, हमारे देश की तरफ आती है, तो ये बारिश भी लेकर आती है और इसी वजह से दिल्ली और आसपास के एरिया में आपको विंटर के समय पर बारिश भी देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है, एक बार इसकी इंपैक्ट कम हो जाएगी तो इसके बाद विंड की स्पीड जो है वो थोड़ी इंक्रीज होगी, तो इसकी वजह से क्या होगा कि ये जो पॉल्यूटेड एयर है वो डिस्पर्स हो जाएगी, right, it will move away from Delhi. अब स्पीड ऑफ विंड की बात करें तो ये एक्सेलरेशन जो है वो दिवाली के बाद जो है वो थोड़ा इंक्रीज होने वाला है और इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो है उनके ऑफिशियल्स ने ये मेंशन किया है कि north west to south west ये डायरेक्शन जो है इसकी वजह से अब ये थोड़ा बहुत मीन्स पोल्यूशन कम हो जाएगा, पर्टिकुलरली दिवाली के बाद। अब यहाँ पर देखिए ये एक पुराना इन्फोग्राफिक है लेकिन बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस क्षेत्र की बात है और यहाँ पर आप देखिए दिल्ली है, तो ये जो रेड डॉट्स है ना ये वो सारी जगह है जहां पर हमें Stubble Burning के केसेस देखने को मिलते हैं। और देखिए जो विंड की डायरेक्शन है, ये जो एरोज हैं ये वो ये विंड की डायरेक्शंस को डिफाइन करते हैं। तो यहाँ से हवाएं जो है वो बहकर इस तरफ आ रही है, तो इसकी वजह से ये Stubble Burning यहाँ पर होता है और सारी हवाएं जो है वो यहाँ पर आकर मीन्स ये दिल्ली जो है इसको एक प्रकार का गैस चेंबर बना सकती है। आप इस वीडियो को यहाँ पर पॉज करके ये हार्मफुल, ये एयर कितनी हार्मफुल है, इसमें क्या-क्या कंपोनेंट्स रहते हैं, राइट, और वैल्यूएबल न्यूट्रिएंट्स जो है वो कितने हमें मीन्स इसका लॉस जो होता है बिकॉज ऑफ Stubble Burning, ये सारी चीजें भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, ठीक है। थोड़ा पुराना इन्फोग्राफिक है लेकिन काफी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेटिव है। सोर्स ऑफ पॉल्यूशन की बात करें डियर फ्रेंड्स तो बहुत ही क्विकली जो सरकार है, जो डिसीजन सपोर्ट सिस्टम है, तो उससे हमें ये पता चलता है कि पार्टिकुलेट मैटर जो है इसका, इसका इंक्रीज काफी ज्यादा या फिर इसकी क्वांटिटी जो है वो काफी ज्यादा इंक्रीज हो गई। पार्टिकुलेट मैटर कुछ ऐसे मैटर्स होते हैं जो बेसिकली हमारी जो पीएम टेन है या फिर टू पॉइंट ओ है, टू पॉइंट फाइव है, तो इस प्रकार के जो पार्टिकुलेट मैटर्स होते हैं वो हमारी जो फिल्टर सिस्टम है, रेस्पिरेटरी सिस्टम, हमारी जो, हमारी जो सांस लेने की सिस्टम है, तो हमारा जो नाक है तो उसमें जो फिल्टर सिस्टम होती है तो इसको बाईपास करके ये पार्टिकुलेट मैटर जो है वो हमारे लंग्स तक पहुंच जाते हैं और इसकी वजह से फिर हमें बहुत सारी बीमारियां होती हैं। डेटा यह कहता है कि Stubble Burning की वजह से काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाता है पोल्यूशन और यहां पर कंट्रीब्यूशन जो है Stubble Burning का वो सबसे ज्यादा है कंपेयर टू अदर सोर्स। सबसे बड़ा अगर कोई कंट्रीब्यूटर है इस समय पर तो दैट इज Stubble Burning. याद रखिए ये विंटर के समय की बात हो रही है, तो 38% जो है ये Stubble Burning की वजह से पोल्यूशन होता है और ये जो कंट्रीब्यूशन है ये कम हो जाएगा, it will reach 27%, right, As you can see कि ये कंसिस्टेंट नहीं है, 38% तक पहुंच जाता है, लेकिन उसके बाद थोड़े समय के बाद ये कम भी हो जाता है। इसके साथ ट्रांसपोर्टेशन की बात करें, व्हीकल्स की बात करें, बैकग्राउंड में आप देख सकते हैं व्हीकल्स, राइट है, तो 12 से लेकर 14% जो है इसका रोल रहता है व्हीकल्स का। और दिल्ली Environment मिनिस्टर जो हैं गोपाल राय साहब, इसी वजह से उन्होंने ऐप बेस्ड टैक्सीज जो हैं उनकी एंट्री पर बैन लगा दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने भी इस चीज़ को सपोर्ट किया था। Odd even car rotating scheme जो है इसको इंप्लीमेंट करने की बात है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट जो है वो इसको रिव्यू कर रही है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस कार रोटेटिंग या फिर ऑड इवन के बारे में यह कहा, इट्स ऑल ऑप्टिक्स, ये सिर्फ दिखावे में और ऊपर ऊपर से अच्छी चीजें लगती है, लेकिन इसका रियल कोई इंपैक्ट जो है वो देखने को नहीं मिला है। एड हॉक दूसरे जो स्टेप्स लिए गए हैं, टेम्पररी स्टेप्स, तो एक आर्टिफिशियल रेन कंडक्ट करवाने की बात है कि क्लाउड सीडिंग, ये एक मेथड रहती है, इसको थोड़ा स्टडी कर लीजिएगा, इसको लेकर वीडियोस जो है वो हमारे चैनल पर अवेलेबल है, नहीं देखे तो देख लीजिए। क्लाउड सीडिंग पर से आपको इजीली प्रश्न पूछे जा सकते हैं, क्योंकि अभी कुछ महीनों के अंदर ही क्लाउड सीडिंग जो है वो काफी ज्यादा न्यूज में रहा है। तो ट्वेंटियथ और ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर को क्लाउड सीडिंग के माध्यम से दिल्ली में आर्टिफिशियल रेन कंडक्ट करवाई जा सकती है। और जब आर्टिफिशियल रेन होगा, बारिश होगी, तो क्या होगा, सारे पॉल्यूटेंट्स जो है वो जमीन में दब जाएंगे, राइट। तो ये एयर में से फिर जमीन में आ जाएंगे, तो this will help to clear the air. तो आर्टिफिशियल रेन करने की बात है। स्कूल्स जो है तो उसमें विंटर ब्रेक दिया गया है। वैसे विंटर ब्रेक जो है वो दिसंबर में दिया जाता है, लेकिन इस बार इसको रिवाइज करके नाइन्थ नवंबर से लेकर एटीन्थ नवंबर तक विंटर ब्रेक दे दिया है स्कूल्स में। तो ऐसे कुछ स्टेप्स जो है वो दिल्ली की सरकार के द्वारा उठाए गए हैं। रही बात डॉक्टर्स की, डॉक्टर्स ये कहते हैं कि दिल्ली में पॉल्यूशन जो है वो इतना ज्यादा है कि कोई इंसान 10 सिगरेट्स अगर पूरे दिन में पीता है और इसकी वजह से जितना नुकसान होता है उतना वहां पर सिगरेट न पीने वाले लोग जो हैं उनको भी इतना नुकसान होता है। तो जस्ट इमेजिन कि दिल्ली में रहते हैं और सिगरेट भी स्मोक करते हैं तो उनको कितना ज्यादा सीवियर इंपैक्ट होता होगा। फिर कुछ दूसरे डॉक्टर्स हैं जो पुलोमोनोलॉजी और क्रिटिकल केयर डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं, तो उनका कहना यह है कि अगर हम एक लंबे समय तक ऐसी पॉल्यूटेड एयर में रहते हैं, राइट, पॉल्यूटेड एयर में सांस लेते हैं, तो बहुत सारे रेस्पिरेटरी इश्यूज हो जाते हैं, जैसे कि अस्थमा है, ब्रोंकाइटिस है, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पुल्मोनरी डिजीज जिसको सीओपीडी कहते हैं, तो इस प्रकार के सीवियर डिसीजेस हो सकते हैं। कार्डियोवैस्कुलर डिसीज जो है वो भी काफी इंक्रीज हो गया because of bad air, because of this polluted air. So दोस्तों, आई होप आज की इस डिस्कशन से आपको बहुत सारी चीजें जो है वो रिवाइज भी हो गई होगी और बहुत सारी नई चीजें जो है वो भी सीखने को मिली होगी। याद रखिए, you watching Study Glows and you can check out my other videos on Curiously Education, ये एक यूट्यूब प्लेटफॉर्म है, and do make the most out of this particular course. ये कोर्स सारे एज ग्रुप के लिए है। अगर आप स्कूल में हैं, कॉलेज में हैं, मास्टर्स कर रहे हैं या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप एक प्रोफेशनल हैं, this course will help you a lot. बहुत सारी चीजें आपको इसमें जानने को मिलेगी। और जैसा मैंने आपको बताया ना स्टार्टिंग में कि this is a self development category का कोर्स, तो जितना हम अपने आप पर इन्वेस्टमेंट करते हैं, राइट, उसका रिटर्न हमें उतना ही ज्यादा मिलता है और फॉर एवर मिलता रहता है, right. So this is the beauty of self development. Course के साथ जुड़ी हुई सारी डिटेल्स Study Glows के मोबाइल ऐप पर अवेलेबल हैं। Happy Diwali to all of you. Happy Dhanteras to all of you. God bless you all. This is Prashant Mawani. I'm signing off for now. I will see you soon with some more interesting topics. Till then, enjoy your studies. God bless you all. Jai Hind.